Hi, once again welcome you in English Depot. आज हमारा इलेवेंथ डे है और idioms and phrases फिर से पांच तैयार हैं आपके लिए, तो बढ़ते हैं उनकी तरफ। बिल्कुल इंतजार कर रही हैं आपका कि आप आओ और उनको लर्न करो। जो है इन द सेम बोट, पहले idiom आज की इन द सेम बोट, मतलब इन में, मतलब में हो, कहां में हो, कहां हो, सेम बोट में हो, सेम नाव में हो। अगर कोई सेम नाव में बोले कि भैया हम तो सेम नाव में हैं, इसका मतलब है जिस स्थिति में वो है उसी स्थिति में हम भी हैं। अगर मैं बोलूं कि इन द सेम बोट, यानी आ, मैं जिस बोट में हूं आप भी उसी बोट में हो, मतलब जिस स्थिति में मैं हूं, जिस परिस्थिति में मैं हूं, उसी स्थिति परिस्थिति में आप भी हो। तो इन द सेम बोट का मतलब ही होगा एक ही परिस्थिति में, इन अ सेम सिचुएशन। बहुत आसान है। इन द सेम बोट, एक ही बोट में हो, उसी बोट में हो, मतलब उसी स्थिति में हो, सेम सिचुएशन में हो, सेम परिस्थिति में हो। ठीक। Bite the bullet, what is it? Bite, चबा डालो, द बुलेट, बुलेट को चबा जाओ। अच्छा, बुलेट को चबाया तो नहीं जाता है कि चबाया जाता है? चबाते हो? नहीं चबाते। लेकिन बाइट द बुलेट, अगर कोई बुलेट को चबा रहा है, बुलेट मतलब गोली, गोली को, बुलेट को चबा रहा है, इसका मतलब है कि उसके सामने कोई कठिन परिस्थिति है और उस कठिन परिस्थिति का वो सामना करे, मतलब बुलेट आ ही रही है, अब उसको लग ही जाएगी, इससे अच्छा है कि वो बुलेट को चबा ही जाए। तो कठिन परिस्थिति, अब परि, ऐसी परिस्थिति बन ही गई है, उसका क्या करे, सामना करे ही। और बुलेट जैसी परिस्थिति, गोली जैसी परिस्थिति तो कठिन परिस्थिति हुई होगी, तो कठिन परिस्थिति का सामना करना मतलब bite the bullet, face a difficult situation, bite the bullet, face a difficult situation. Behind closed doors, बंद दरवाजों के पीछे। अच्छा, कोई चीज बंद दरवाजे के पीछे होगी तो वो खुल्ला खुला तो नहीं हो रही है, चुपके चुपके हो रही है, और चुपके चुपके हो रही है मतलब गुप्त रूप से हो रही है। तो बिहाइंड क्लोज्ड डोर्स मतलब गुप्त रूप से। आप अगर अपने दरवाजे बंद करके कुछ करोगे तो क्या सबको पता चलेगा? नहीं। आप उस काम को कैसे कर रहे हो? गुप्त रूप से कर रहे हो। तो बिहाइंड क्लोज्ड डोर्स मतलब गुप्त रूप से, सेक्रेटली, प्राइवेटली। बहुत आसान है ये तो यार। बाइट द डस्ट, धूल चबाओ, ये तो बहुत आसान है। लोग कहते हैं मारेंगे तो मुंह भर कर मिट्टी खाओगे, मारेंगे मुंह भर कर मिट्टी खाओगे। अरे आज तो उसने धूल चटा दिया इनको, किसी ने किसी को लड़ाई में कहीं फाइट में धूल चटा दिया, तो ये धूल चटा दिया का मतलब क्या होगा? हरा दिया।
पराजित कर दिया, नष्ट कर दिया किसी चीज को। तो टू सफर अ डिफीट, अगर कोई हार गया उसका मतलब है उसने डस्ट को चाट लिया, डस्ट को खा लिया, तो bite the dust. To die, to stop working, या टू डाई भी हो सकता है, मर जाए तो भी वो डस्ट चबाएगा, डस्ट खाएगा, क्योंकि धूल में ही तो जाएगा, मिट्टी में ही तो जाएगा, तो मर जाए तब भी। और स्टॉप वर्किंग, कोई काम को करना भी बंद कर देना, कोई चीज, जैसे हमारा फोन हो, हमारा पेन हो, हमारी कार हो, बाइक हो, कुछ भी हो, वो काम करना बंद कर देना, तब भी हम बोलेंगे हमारी कार बाइट द डस्ट हो गई है, मतलब हमारी कार बेकार हो गई है। तो बाइट द डस्ट, कोई चीज अगर धूल चबा रही है, धूल खा रही है, धूल चाट रही है, इसका मतलब है वो बेकार हो गई है, क्योंकि जो पराजित हो जाता है वो बेकार ही हो जाता है। तो पराजित हो गया है, नष्ट हो गया है, बेकार हो गया है। Cat and dog life, cat बिल्ली, एंड डॉग और कुत्ते का जीवन। कुत्ते और बिल्ली का जीवन कैसा होता है? बहुत अच्छा नहीं। कुत्ते और बिल्ली के जीवन मतलब कैट एंड डॉग लाइफ। अच्छा, कुत्ते और बिल्ली हमेशा क्या करते रहते हैं? लड़ाई करते रहते हैं। एक दूसरे को जब देखेंगे, जब मिलेंगे, तुरंत एक दूसरे, मतलब कुत्ता बिल्ली पे झपट्टा मारेगा, लड़ाई करते हैं। तो कुत्ते और बिल्लियों का जीवन जो होता है, और तो और हमेशा इधर उधर भटकते रहते हैं। कुछ कुत्तों को घर मिल जाता है, कुछ बिल्लियों को घर मिल जाता है, लेकिन मैक्सिमम देखो तो भटकते रहते हैं। उनका जीवन बड़ा कष्टमय होता है, बड़ा दुखदाई होता है। तो कैट एंड डॉग लाइफ का मतलब है अनहैप्पी मैरिड लाइफ। और यह देखो मैरिड लाइफ होती है क्योंकि दुखी विवाहित जीवन, क्योंकि अगर कोई दंपत्ति है और वो बार बार लड़ाई कर रहे हैं एक दूसरे से, तो समझो वो कैट एंड डॉग लाइफ जी रहे हैं। बार बार झगड़ा करना, फ्रिक्वेंटली क्वेरलिंग, तो वो कैट एंड डॉग लाइफ जी रहे हैं। तो कैट एंड डॉग एक दूसरे को देख के लड़ाई ही होती है, इसीलिए बार बार झगड़ा करने को बोलेंगे cat and dog life. Unhappy married life किसी की है तो वो भी cat and dog life live हो रहा है। डियर, आज की भी हम पांचों इडियम को समाप्त किए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किए हो अब तक तो, और वीडियो को लाइक करो पहले, कमेंट करके वीडियो को शेयर भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय।